हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
अनु के पिता राकेश और भाई सोनू रविवार के दिन आंगन में बैठे ताश खेल रहे थे। दोनों ही ताश के पत्ते पे पत्ता गेम को खेल रहे थे। तभी अनु हाथों में चाय नाश्ता लिए हुए अपने पिता और भाई के पास आती है और उनको ताश खेलते देखने लगती है।
ये ले पान की दस्सी।
लो पापा, मेरी तरफ से हुकुम का इक्का।
बेटा जीतूंगा तो मैं ही, देख ले पत्ते खत्म होने वाले हैं हम दोनों के।
अरे पापा, क्या पता आखिरी पत्ता किस्मत बदल दे, आप बस फेंकते जाओ।
दोनों को यूं ही खेलता हुआ देखकर अनु बोलती है,
भैया पापा गर्मा गर्म चाय ले लीजिए और भजिए भी।
हाँ बेटा रख दे, बस गेम खत्म ही होने वाला है।
हाँ हाँ देखना अनु, आज मैं जीत जाऊंगा, पापा हार जाएंगे।
सोनू इतना बोल ही रहा होता है कि तभी राकेश का फेंका हुआ पत्ता सोनू के पत्ते से मैच हो जाता है और वो गेम जीत जाता है। तभी राकेश बोलता है,
अरे साहबजादे, बाप हूँ मैं तेरा, तुझे खेलना मैंने ही सिखाया है, अभी तुझे मुझसे जीतने में समय लगेगा।
हाँ पापा सही कहा आपने, कोई नहीं, एक ना एक दिन मैं आपसे जीत जाऊंगा। चलो भजिए खाते हैं।
पापा, ये ताश खेलने में इतना मजा आता है क्या? आप हर रविवार या फिर किसी भी छुट्टी वाले दिन भैया के साथ हमेशा ताश खेलते हो?
हाँ बेटा, मजेदार गेम है ताश। हम बाप बेटे ताश तो खेलते ही हैं, साथ में बातें भी कर लेते हैं, एक साथ समय बीत जाता है।
पापा मुझे भी सिखा दो ना ताश खेलना।
ओए पागल, लड़कियां नहीं खेलती ताश।
भाई जुआ खेलने की बात थोड़ी ना कर रही हूँ जो ऐसे गुस्सा कर रहे हो। सिखा दो ना पापा प्लीज।
अच्छा ठीक है, सिखा दूंगा मैं, पर अगले रविवार को। चल जा अपनी माँ का हाथ बटा करके काम में।
अपने पापा की बात सुनकर अनु खुशी खुशी अपनी माँ पूनम के साथ काम में लग जाती है। दिन गुजरते जाते हैं और फिर से रविवार का दिन आता है। घर का काम खत्म करने के बाद अनु हाथ में ताश की गड्डी लिए हुए अपने पापा और भाई के पास जाकर कहती है,
पापा आज मुझे आप ताश खेलना सिखाओगे, आपको याद है ना?
याद है, आ बैठ, देख बताता हूँ कैसे खेलते हैं।
हाँ पापा सिखा दो, फिर देखना मैं आपको भी हरा दूंगी।
ओहो, ठंडे पानी से मुंह धो। पापा को आज तक मैं तो हरा नहीं पाया हूँ, तू क्या हरा पाएगी?
तुम तुम हो भाई और मैं मैं हूँ। चलो पापा बिना टाइम खराब किए मुझे ताश खेलना सिखा दो।
इतना कहकर अनु राकेश के हाथों में ताश की गड्डी देती है, जिसके बाद राकेश अपनी बेटी को ताश में खेली जाने वाली पत्ते पे पत्ता, रम्मी, तीन पत्ती, काउंटिंग आदि सारे गेम सिखाता है। ऐसे ही वक्त गुजरता है। अब हर रविवार को राकेश और सोनू के साथ अनु भी ताश खेलने लगती है और धीरे धीरे वो ताश खेलने में इतना ज्यादा माहिर हो जाती है कि एक दिन वो अपने भाई और पापा के साथ बैठकर ताश खेल रही होती है। तभी सोनू कहता है,
आज तो मैं ही जीतूंगा, देखना।
देखते हैं भाई, अभी तो लास्ट गेम चल रहा है।
ये मेरा लास्ट पत्ता।
ये मेरा भी लास्ट पत्ता।
और ये है मेरा आखिरी पत्ता और इसी के साथ मैं जीत गई। ये मजा आ गया, लगातार तीसरी बार हराया है मैंने आपको।
हाँ बेटा, तू तो ताश खेलने में मुझसे भी माहिर हो गई, पर बेटा जरूरत से ज्यादा नहीं खेलना है।
ओके पापा, जैसा आप कहो।
ऐसे ही वक्त गुजरता जाता है और अनु की शादी कुंदन नाम के एक भले लड़के से होती है। शादी के बाद अनु अपने ससुराल की सभी जिम्मेदारियों को अच्छे से संभालती है। ऐसे ही एक दिन कुंदन अपने कमरे में बैठा आराम से फोन में रमी खेल रहा होता है। तभी वहां पर अनु आकर कहती है,
सुनिए, मेरे साथ मार्केट चलिए ना, घर का कुछ जरूरी सामान लाना है।
चलते हैं, अभी मुझे गेम पूरा करने दो।
अरे गेम बाद में खेल लेना, चलो ना मेरे साथ।
यार रुक जाओ ना, बहुत मस्त दाव लग रहा है।
ओहो, ऐसा भी कौन सा गेम खेल रहे हो, बताना मुझे।
रम्मी खेल रहा हूँ यार।
क्या रम्मी? सच में?
सच में, ये देखो।
अरे वाह, मुझे भी आता है रम्मी खेलना, मुझे तो कोई हरा भी नहीं सकता।
ओ अच्छा, ये बात है। मैडम, शायद आपको पता नहीं है मैं रम्मी का कितना बेस्ट प्लेयर हूँ।
होंगे आप बेस्ट, लेकिन अभी तक आप मुझसे नहीं मिले थे। ताश की बहुत बड़ी प्लेयर और विनर हूँ मैं।
ये बात है तो चलो फिर एक एक गेम हो जाए।
पर फोन में नहीं, मैनुअल खेलना होगा ताश के पत्तों से।
ओके ठीक है, जैसा तुम चाहो, जीतना तो मैंने ही है।
इतना कहकर कुंदन अलमारी में रखी हुई ताश की गड्डी निकाल कर लाता है, जिसके बाद अनु और कुंदन दोनों बेड पर आराम से बैठ जाते हैं। तभी अनु ताश की गड्डी के पत्ते आगे पीछे करके उन्हें अच्छे से मिक्स करती है और फिर दोनों पति पत्नी रमी खेलना शुरू करते हैं और पहली बारी शुरू होती है। अनु और कुंदन दोनों ही ध्यान लगाकर अपने पत्तों को देखने लगते हैं और बारी चलना शुरू करते हैं। अनु जीत जाती है और कहती है,
देखा, जीत गई ना, कहा था ना आप भले ही विनर हो लेकिन मैं आपसे भी आगे हूँ।
मानना पड़ेगा, तुम तो इसमें चैंपियन हो।
अब जल्दी चलो मेरे साथ मार्केट, सामान लाना है।
हाँ हाँ चलो।
इतना कहकर दोनों पति पत्नी मार्केट के लिए घर से निकल जाते हैं। ऐसे ही दिन गुजरते जाते हैं। कुंदन और अनु आए दिन यूं ही फ्री टाइम में ताश खेलने लगते हैं। धीरे धीरे अनु को अब ताश खेलने की लत लग जाती है और उसकी लत इतनी ज्यादा बढ़ गई थी कि वो अकेले ही ताश खेलना शुरू कर देती है।
ऐसे ही एक दिन वो बड़े आराम से घर का सारा काम छोड़कर ताश खेल रही होती है। तभी वहां उसकी सास निर्मला आकर कहती है।
अरे ये क्या कर रही है? क्यों जुआरियों की तरह पत्ते बिछाकर बैठी है? घर का काम नहीं करना क्या?
अरे माँ जी आप फ्री है ना? सुनो ना, घर का काम तो मैं बाद में भी कर लूंगी, आप मेरे साथ बैठो ना, हम दोनों मिलकर ताश खेलते हैं।
बहू पागल हो गई है क्या? मुझे काम करना है और भी।
अरे माँ जी खेल लो ना ताश, बड़ा मजा आता है खेलने में।
नहीं, मुझे नहीं खेलना, तू ही खेल अपने ये ताश वाश, मुझे नहीं खेलना। और उठकर घर का काम कर ले, नहीं तो मैं आग लगा दूंगी तेरे इन ताश में।
माँ जी आग क्यों लगा रही हो, मैं जा रही हूँ ना काम करने। <laughs> मजाक कर रही थी मैं तो।
इतना कहकर अनु ताश को वहीं रख देती है और जाकर घर का काम करना शुरू करती है। वक्त गुजरता जाता है। घर के सभी लोग उसकी ताश खेलने की इस आदत से बहुत परेशान हो जाते हैं। अब कभी अनु गैस पर रोटी जला देती तो कभी सब्जी में नमक बढ़ा देती तो कभी कुछ। ऐसे ही एक दिन कुंदन का पेट खराब हो जाता है और ताश खेलने के चक्कर में अनु कुंदन को लूज मोशन ठीक करने की जगह बढ़ाने की दवाई देती है, जिससे उसकी तबीयत और खराब हो जाती है और कुंदन को हॉस्पिटल तक में एडमिट किया जाता है। चेकअप के बाद डॉक्टर बोलते हैं।
जी देखिए, कुंदन जी से बात करने के बाद और उनका इलाज करने के बाद मुझे ये पता चला है कि उनको लूज मोशन हुआ था, जिसकी जगह किसी ने उन्हें लूज मोशन ठीक करने की जगह उसके बढ़ाने की दवाई दे दी। आप सही समय पर इन्हें हॉस्पिटल ले आई, वरना इनकी हालत बहुत ज़्यादा गंभीर और ख़राब हो सकती है।
इतना कहकर डॉक्टर वहां से चले जाते हैं और डॉक्टर की बात सुनकर अनु को अपनी गलती का एहसास होता है। इससे पहले कि निर्मला अनु को कुछ कहती, अनु खुद ही अपने हाथों में पकड़ी हुई ताश की गड्डी को कचरे के डब्बे में डालकर कहती है।
माँ जी मुझे माफ कर दो, आज के बाद मैं कभी ताश नहीं खेलूंगी। अपना सारा ध्यान लगाकर सारे काम करूंगी और खुद को अपनी ताश खेलने की लत से आजाद करवाऊंगी। मेरी वजह से कुंदन जी की ये हालत हो गई, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए।
ठीक है बहू, तुझे तेरी गलती का एहसास हो गया, यही बहुत है। अंत भला तो सब भला।
निर्मला अनु को माफ कर देती है और अनु फिर दोबारा ताश नहीं खेलती।
सुबह का सुहाना मौसम था। आदित्य अपनी वाइफ किंजल को फोरहेड पर किस करता है और उसे जगाते हुए बोलता है,
जान उठ जाओ, तुम्हारा फर्स्ट डे है आज, तुम्हें पूजा भी तो करनी है।
सोने दो ना मुझे, और तुम भी सो जाओ।
किंजल यार उठ जाओ, देखो 6 बज रहे हैं, बाहर मौसम तो देखो कितना अच्छा है, शायद बारिश होने वाली है।
अच्छा ठीक है, उठ रही हूँ।
That's my lovely wife.
Kinjal उठकर जल्दी से तैयार हो जाती है, सर पर पल्लू रखकर भगवान की आरती करती है, जिसके बाद वो अपने ससुर अखिलेश और अपने पति आदित्य को प्रसाद देती है और अखिलेश थोड़ा सा प्रसाद अपनी वाइफ को खुद अपने हाथों से खिलाता है, क्योंकि उसकी पत्नी सविता एक एक्सीडेंट के कारण पैरालाइज हो चुकी थी, जिसकी वजह से ना तो वो कुछ बोल पाती थी और ना ही वो चल पाती थी। वो हमेशा ही व्हीलचेयर पर बैठी रहती थी। तभी अखिलेश अपनी बहू से कहता है।
बहू, आज से घर की सारी जिम्मेदारी तुम्हारी और साथ में तुम्हें अपनी माँ जी का भी ख्याल रखना पड़ेगा।
जी बाबूजी, मैं अच्छी बहू की तरह सबका ख्याल रखूंगी, कभी किसी को निराश नहीं होने दूंगी।
पक्का ना बहू, मुझे निराश तो नहीं करोगी ना?
जी बाबूजी, कभी भी नहीं।
अरे किंजल, माँ के लिए ना सादी दाल बना देना और टाइम से दवा दे देना।
जी आदित्य।
बहू, जल्दी से नाश्ता लगा दो, फिर आदित्य को भी ऑफिस जाना है।
जी बाबूजी।
इतना कहकर अखिलेश अपनी बीवी को कमरे में ले जाता है और कमरे में जाकर सविता के सामने कहता है।
वाह मेरे बेटे, क्या हुस्न परी जैसी बहू लाया है, क्या नैन नक्श हैं, क्या गोरी सी कलाइयाँ हैं और प्यारा सा चेहरा। किसी न किसी दिन तो हाथ में जरूर आएगी। ओहो, तो तूने मेरी सारी बात सुन ली। सुन ली तो क्या भी फर्क पड़ता है, मुंह से कुछ उगल तो सकती नहीं। तेरे घूरने से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। तू मुझे रोकना चाहती है ना, पर मैं रुकूंगा नहीं।
किंजल रसोई में स्टूल पर चढ़कर दाल का कंटेनर निकाल रही थी। उसका पैर अचानक से फिसल जाता है कि तभी उसके ससुर आकर उसे बचा लेते हैं और अपने ससुर के टच से किंजल को बहुत ही अजीब सा फील होता है। तभी वो बोलती है।
बाबूजी, आप यहाँ कैसे?
वो बहू, मैं पानी पीने आया था, तू गिरने वाली थी इसलिए मैंने बचा लिया। तुझे कहीं लगी तो नहीं ना?
नहीं बाबूजी, मैं ठीक हूँ।
शाम के वक्त जब आदित्य ऑफिस से वापस आ जाता है तो दोनों अपने कमरे में होते हैं, जहां पर किंजल आदित्य से कहती है।
आदित्य, मुझे आपसे कुछ बात करनी थी।
हाँ बोलो ना।
मुझे बाबूजी का स्वभाव थोड़ा अजीब सा लगता है।
ये क्या कह रही हो तुम किंजल? अरे यार, उनकी बात का बुरा मत मानना, वो बाहर से थोड़े सख्त हैं लेकिन दिल से बहुत नर्म है। अभी दिन ही कितने हुए हैं, धीरे धीरे तुम जान जाओगे उन्हें।
हाँ, हो सकता है तुम सही ही कह रहे हो। हाँ।
तुम्हें याद है हमारी शादी कैसे हुई थी? कितना एंजॉय किया था ना हमने कल अपनी शादी में।
आदित्य।
वक्त गुजरता रहता है। ऐसे ही एक दिन अखिलेश मार्केट से सब्जियां लेकर घर आता है और लड़खड़ाकर चलने की एक्टिंग करता है, जिसके कारण किंजल उसे ऐसे देखकर उसका हाथ पकड़कर अंदर तक ले आती है और उन्हें सोफे पर बैठाकर बोलती है।
बाबूजी, क्या हुआ? आपको कैसे लग गई?
अरे बहू, आते वक्त किसी बाइक वाले ने टक्कर मार दी।
बाबूजी, आपने उसकी शक्ल देखी क्या?
बहू, आह, बहुत दर्द हो रहा है, बहुत जोर से पैर में लग गई, हाय घुटना।
कहाँ हो रहा है बाबूजी?
बहू, जरा यहाँ बाम लगा दो, बहुत दर्द हो रहा है।
अपने ससुर की बात सुनकर वो उनके पैरों पर बाम लगाती है।
और अखिलेश सिर्फ उसे अपने पैरों पर भी नहीं बल्कि ऊपर की तरफ भी बाम लगाने को बोलता है।
आ बहू, बहू बहुत दर्द हो रहा है बेटा, जोर से टक्कर मार दी, थोड़ा और ऊपर लगाओ।
पर बाबूजी, आपको चोट तो घुटने के नीचे लगी थी ना?
हाँ बहू, पर असर तो ऊपर हो रहा है।
वो बाबूजी, मैं जाती हूँ, माँ जी के खाने का वक्त हो रहा है।
ये सब कुछ होते हुए सविता देख लेती है और वो व्हील चेयर पर बैठकर अपने पति से जल रही होती है और उसे अपनी बड़ी बड़ी आंखों से घूर घूर कर देखती है। तभी अखिलेश उससे कहता है,
तुमसे देखा नहीं जा रहा है कि बहू मेरे पैर में तेल लगाए। 2 साल से मेरे कलेजे पर नागिन की तरह कुंडली मारकर बैठी हो, जरा सा बहू को प्यार से क्या देख लिया, जलन होने लग गई।
वक्त बीतता रहता है। अखिलेश अपने बेटे के पीछे से अपनी बहू को छुपकर देखना शुरू कर देता है, उस पर नजर रखता है, उसे छूने की कोशिश करता है। ऐसे ही एक दिन किंजल मिरर के आगे खड़ी होती है कि तभी उसके ससुर पीछे से कमरे में आते हैं और कमरे की कुंडी बंद कर देते हैं। किंजल मिरर में से अपने ससुर को देख लेती है, जिस पर वो बोलती है,
आप ये क्या कर रहे हैं और दरवाजा क्यों बंद किया आपने?
अरे अब कितना दूर रहोगी मुझसे, अब करीब भी आ जाओ, मैं आदित्य को नहीं बताऊंगा।
मैं कहती हूँ मुझसे दूर हो जाइए, वरना मैं आदित्य को सारा सच बता दूंगी।
किंजल रोते हुए दरवाजा खोलकर अपनी सास के कमरे में चली जाती है और वहां जाकर दरवाजा बंद कर लेती है। साथ ही सविता से बोलती है,
माँ जी, माँ जी प्लीज मुझे बचाइए, देखिए बाबूजी मेरे साथ क्या कर रहे हैं।
शाम को आदित्य घर वापस आता है और किंजल उसे रो रो कर अखिलेश की हरकतों के बारे में सब बताती है, जिसके बाद वो किंजल पर बहुत गुस्सा होता है। 2-4 दिन बीत जाते हैं। अखिलेश अपनी बहू को चरित्रहीन बताकर आदित्य की नजरों में गिरा देता है। आदित्य पागलों की तरह अपने पापा की हर बात पर आंख बंद करके विश्वास कर लेता है और आदित्य उसे माफी मांगकर अगले दिन ऑफिस चला जाता है। ऐसे ही एक दिन अखिलेश अपनी करतूत एक बार फिर से सविता के आगे बोल रहा होता है कि तभी अचानक से उसकी आवाज आ जाती है और वो बोलती है,
मैं आदित्य को सब बता दूंगी आपके बारे में।
क्या बताएगी कि मैंने अपनी बहू के साथ छेड़छाड़ की, यही ना?
हाँ, सब बता दूंगी और पुलिस को भी बता दूंगी।
तू जब बचेगी तब तो बताएगी ना, लेकिन अब तेरे जाने का समय आ गया है। फिर मैं किंजल के साथ रहूंगा और उसे अपना बनाऊंगा।
अखिलेश सविता के मुंह पर पिलो रखकर उसे जान से मारने की कोशिश करता है।
और किंजल खिड़की की तरफ खड़ी होकर अपने ससुर की ये काली करतूत एक फोन में रिकॉर्ड कर लेती है और फिर छुप जाती है। अखिलेश उसे मरा हुआ समझकर कमरे से बाहर निकल जाता है और उसके जाते ही किंजल जल्दी से अपनी सास को हॉस्पिटल ले जाती है और उनका इलाज भी करवाती है, जहां डॉक्टर उसका इलाज करते हैं और सविता का ट्रीटमेंट करके उसे बचा लेते हैं। तभी किंजल पुलिस को फोन करके अपने ससुर की सारी नीच हरकतों का काला चिट्ठा खोल देती है और अपने पति को भी हॉस्पिटल बुलाती है। साथ ही आदित्य अपनी माँ की ये हालत देखकर बोलता है,
माँ, माँ ये आपको क्या हुआ? किंजल, किसने किया माँ के साथ ये सब? नाम बताओ उसका, मैं छोड़ूंगा नहीं उसे।
सच में नहीं छोड़ना आदित्य उस आदमी को।
हाँ किंजल।
तो अपने पिताजी को जेल भिजवाने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि ये और किसी ने नहीं बल्कि तुम्हारे पिताजी ने किया है।
किंजल, तुम फिर से मेरे पापा को?
बेटा, बहू सही कह रही है, तेरे पापा ने मुझे जान से मारने की कोशिश की।
हाँ आदित्य, ये देखो वीडियो।
माँ, मुझे माफ कर दो, मैं आपका ध्यान नहीं रख पाया। और किंजल तुम भी मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ।
कुछ ही देर के बाद पुलिस सविता का बयान लेने के लिए आती है और एविडेंस में किंजल की बनाई हुई वीडियो को रिकॉर्ड करके ले जाती है। साथ ही अखिलेश को इस सब के बिहाफ पर गिरफ्तार करके हमेशा के लिए जेल में डाल देती है। जिसके बाद सविता अपने बेटे और बहू के साथ खुशी खुशी एक ही घर में रहने लगते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये अय्याश ससुर और संस्कारी बहू की कहानी? क्या आपके घर के आसपास भी है कोई ऐसी बहू? अगर हाँ तो उन्हें ये वीडियो दिखाइए और हमें कमेंट करके बताइए।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।